Hey everyone, welcome back to my channel. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हस्बैंड आप देख सको खा रहे और इतना खुश है आज सुबह सुबह ब्रेकफास्ट खा के, क्योंकि ब्रेकफास्ट में है डोसा और डोसा हैदराबाद में रहते हो ना, सबको पसंद है। डोसा ऐसा चीज़ है हर गली नुक्कड़ में मिलता है सुबह सुबह और मुझे तो बहुत ही पसंद है। तो मैं यहाँ पे बना रही हूँ peanut chutney, वो मेन इंग्रेडिएंट्स है। peanut chutney आपको ज़रूरी है। इसमें पीनट है, थोड़ा सा मैंने चना दाल ऐड किया है और कोकोनट, ग्रीन चिली दो और कुछ गार्लिक, जैसे चार क्लोव गार्लिक का। अच्छी तरीके से हम लोग इसको भून लेंगे, रोस्ट कर लेंगे और फिर इसको हम लोग साइड करके रख देंगे। डोसा का साथ मैंने tamatar chutney यूज़ किया, वो ऑलरेडी वीडियो है अपलोड किया हुआ, प्लीज़ आप वहाँ जाकर चेक कर लेना। सबको रोस्ट कर लिया, निकाल कर ठंडे होने के लिए रख दिया और सेम कढ़ाई में थोड़ा सा मैंने ऑयल ऐड किया, थोड़ा सा राई ऐड कर रही हूँ, चार से पाँच मैंने ड्राई रेड चिल्ली को तोड़ के डाल दिया। और अब भी मेन चीज़ है करी लीफ, जो मेरे पास अभी नहीं है। करी लीफ बहुत ही टेस्टी होता है, आप ज़रूर डोसा अगर बना रहे हो तो करी लीफ ज़रूर ऐड करना। तो यहाँ पे तो हर टाइम करी लीफ मिल जाता है ईजीली। तो यहाँ पे मैंने चॉप कर लिया एक ऑनियन छोटा सा मीडियम साइज और फाइनली स्लाइस कर लिया और फिर इसको मैं इसमें डाल दिया और इसको फ्राई कर रही हूँ। थोड़ा सा आपको हींग ऐड करना है, हींग का फ्लेवर बहुत ही अच्छा है। अच्छी तरीके से हम लोग थोड़ा सा भून लेंगे। हींग ऐड कर दिया आप देख सकते हो। और फिर हमने पहले से आलू को बॉयल करके छिलका निकाल के उसको हाफ मैश करके रखा है। ये चीज़ आपको ज़रूरी है, इसमें मैश करना पड़ता है आलू को। थोड़ा सा हल्दी ऐड कर दिया। फिर से मैंने दो से तीन यहाँ पे पहले रेड चिल्ली ऐड किया था, अभी मैं ग्रीन चिल्ली ऐड कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से कोई भी चिल्ली ऐड कर सकते हो, मगर ग्रीन चिल्ली और रेड चिल्ली में फ्लेवर बहुत अलग आता है। रेड चिल्ली का फ्लेवर बहुत ही डिफरेंट है, आप ज़रूर ऐड करना। फिर यहाँ में मैंने ऑलरेडी रोस्टेड किया हुआ मूंगफली ऐड कर रही हूँ। अच्छी तरीके से हम लोग इसको भून लेंगे। फिर हम लोग इसमें थोड़ा थोड़ा सा मटर ऐड कर देंगे, क्योंकि अभी मटर का सीज़न है, आप ऐड कर सकते हो और इसको दिखने में बहुत अच्छा लगता है, कलरफुल होता है ग्रीन, उसके बाद आपको पीनट है और खाने में भी मस्त लगता है। तो अभी मैंने ऐड कर दिया, इसको भून लिया, थोड़ा सा अभी नमक ऐड करूँगी। अच्छे तरीके से हम लोग भून लेंगे, मतलब नहीं है आपको ब्राउन नहीं करना है इसको, थोड़ा सा पिंकिश रहना चाहिए प्याज, तो उसको अच्छा रहता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आलू को पहले से मैश किया हुआ है, मैं इसको ऐड कर रही हूँ। मैंने तीन मीडियम साइज पोटैटो लिया और इसके अच्छी तरीके से मैंने बॉयल कर लिया, छिलका निकाल लिया और फिर मैं और थोड़ा सा मैश कर रही हूँ और नमक भी ऐड कर दिया। अच्छी तरीके से हम लोग इसको भून लेंगे, मगर मिसिंग है करी पत्ता, क्योंकि उसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, तो मेरे पास नहीं था, तो मैं अभी धनिया लीफ ऐड कर रही हूँ इसमें।
आप भी धनिया लीफ ज़रूर ऐड कर देना। ये बहुत ही इजी रेसिपी है, आप घर पे ज़रूर ट्राई करना। मैंने बहुत टाइप का डोसा बनाया है ऑलरेडी, आप वीडियो जाके यूट्यूब पे चेक कर सकते हैं। मसाला बन के रेडी हो चुका है आलू मसाला। मैं अभी इसको थोड़ा सा धनिया लीफ डाल के इसको मैं निकाल दूंगी। धनिया लीफ ऐड कर चुकी हूँ, अभी इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और फिर इसको निकाल लेंगे। पहले से जो हम लोग ने ठंडा करने के लिए रखा है उसमें हम थोड़ा सा चीनी ऐड कर देंगे peanut chutney में, फिर नमक ऐड करेंगे, थोड़ा सा इमली ऐड करेंगे और पानी ऐड करेंगे। तीखा चाहिए तो आप चिली ऐड कर सकते हैं ज़्यादा। तो मैं पानी ऐड कर चुकी हूँ, ऑलरेडी ठंडा है। अभी हम लोग इसको ग्राइंड कर लेंगे। थोड़ा सा चीनी ऐड करने से इसका स्वाद ही अलग होता है। का अभी फाइन पेस्ट बना लेंगे। आप देख सकते हैं पेस्ट बन के रेडी हो चुका है, chutney बन के रेडी हो चुका है। अभी मैंने ऑयल हीट कर दिया। इसमें भी करी पत्ता बहुत ही ज़रूरी है, आप ज़रूर ऐड करना। तो मैंने छौंक रेडी करने के लिए मैंने यहाँ पर राई ऐड कर दिया, चिल्ली ऐड कर दिया और हींग ऐड किया। करी पत्ता मिसिंग है इसमें तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा है आज। फिर मैंने छौंक लगा दिया, तड़का लगा दिया chutney में। तो इसको भी साइड में कर देंगे। मसाला भी बन के रेडी हो चुका है और chutney भी बन के रेडी हो चुका है। तो अभी चलिए बनाते हैं डोसा। ये मैंने कल ही बना के पेस्ट बना के ऑलरेडी रख दिया था, आप देख सकते हो। इसका भी वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, प्लीज़ आप वहाँ चेक कर लेना। ये मेजरमेंट है, आपको तीन कप राइस चाहिए और एक कप उड़द दाल चाहिए। थोड़ा सा आपको उसमें क्या बोलते हैं, मेथी डालना डालना चाहिए हाफ टी स्पून। फिर आप इसको चार से पाँच घंटा भिगो के रखना है और फिर आपको रात को ही पेस्ट बना के इसको कवर करके रखना है। सारा रात आप कवर करके रखेंगे, नेक्स्ट डे ये बैटर बन के रेडी हो जाता है। कोई पानी अगर ज़रूरत है तभी ऐड करना, नहीं होने से नहीं। तो अब देखो कितना अच्छा इसका कलर आता है। कलर के लिए आप थोड़ा सा चना दाल ऐड कर सकते हैं तो उसका कलर जो है थोड़ा सा रेडिश होगा। तो अभी मैं घी ऐड किया है और ऊपर इसके घी का डोसा बहुत ही टेस्टी होता है। तो मैंने घी ऐड कर दिया और फिर अच्छी तरीके से हम लोग डोसा को निकाल लेंगे। अब देखो कलर ऊपर से दिख रहा है, ब्राउन हो गया, उसका मतलब आपका डोसा रेडी हो गया बनके। तो अभी चलिए डोसा को निकाल लेते हैं। हमेशा आप कोशिश कीजिए नॉनस्टिक तवा में बनाने के लिए, तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं होगा। अगर आप नॉर्मल तवा में बनाते हो तो पहले ऑनियन को काट के ऑयल लगा के फिर तवा को अच्छी तरीके से घिस लेना, तो डोसा चिपकेगा नहीं। तो आप देख सकते हो डोसा का कलर कितना अच्छा है। घर का डोसा आपको लगता ही नहीं है, लगता है मार्केट से ख़रीद के लाए हैं। क्योंकि अगर आप मेरे रेसिपी फॉलो करेंगे तो ज़रूर ऐसे हर बार आपका डोसा अच्छा ही निकलेगा। तो अभी हम लोग डोसे के साथ हम लोग सर्व करेंगे आलू की सब्ज़ी।
और मैंने कल बनाया है, ऑलरेडी वीडियो अपलोड किया हुआ है, उसमें tamatar chutney पहले अपलोड कर चुकी हूँ, तो वो आप ज़रूर देख लेना, वो बहुत ही टेस्टी होता है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा टमाटर का चटनी चलता है, हर घर में रहता है, वो राइस के साथ बहुत अच्छा लगता है। और ये सब्ज़ी बहुत ही ईजी है, आप पूरी के साथ भी खा सकते हो। अगर आप डोसा नहीं बनाते हो तो पूरी के साथ ज़रूर ये सब्ज़ी ट्राई करना। और ये चटनी तो बड़े के साथ बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आप यूट्यूब से देख रहे हो तो वहाँ जाके आप सब्सक्राइब कर दो। अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो ज़रूर एक फॉलो कर देना। ऐसे ही मैं नए नए और वीडियो लाती रहूँगी। कुछ भी आपके सजेशन हो तो कमेंट ज़रूर करना। आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं। Thank you.